Hello everyone, you are watching Target with HIMANSHU. उनहत्तर हज़ार कटाफ मामले का केस अनलिस्टेड हो गया है और अभी डेट की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। और इन संदर्भ में हम सभी लोग कोर्ट को, ज़्यादातर अभ्यर्थी कोर्ट को दोषी दे रहे, मान रहे हैं, ठीक है। लेकिन क्रोनोलॉजी समझिए, जब कोर्ट ने आपको कहा कि सभी एडवोकेट्स, सभी पार्टीज़ को कि वो रिटर्न सबमिशन दे, और कोर्ट ने खुद अपने ऑर्डर में मेंशन किया, और आप ये जो ऑर्डर देख रहे हैं ना, स्पेशल अपील एक सौ छप्पन का अठारह जनवरी का, उस दिन ही कोर्ट ने सभी पार्टियों को, जितने भी एडवोकेट हैं, अपना आर्गुमेंट रिटर्न में सबमिट करने के लिए दे दिया था, बोल दिया था कि 23 जनवरी तक आप लोग अपना रिटर्न सबमिशन दे दीजिए, और 23 तक आपके एडवोकेट रिटर्न सबमिशन नहीं देते हैं। अब आप सोचिए कि गलती किसकी है। सरकार ने तो अपना सबमिशन कंप्लीट कर दिया, पूरा कर दिया, आपके सीनियर्स भी अपना सबमिशन दे सकते थे 23 तक, रिटर्न सबमिशन दे सकते थे, वो बीएड हो, बीटीसी हो या फिर शिक्षा मित्र हो। तो कोर्ट ने जो डायरेक्शन दिया उसको तो ये लोग फॉलो ही नहीं कर रहे हैं। उसके बाद आप कोर्ट को ही दोषी मानने लग रहे हैं, या आप ये सोच रहे हैं कि कोर्ट इंटरेस्टेड नहीं है हमारे केस में। असल में ये जो मैटर है वो वकीलों की वजह से बहुत लंबा चला जा रहा है। आप समझिए, अगर हमारे पास एक भी वकील नहीं होते ना, तो सरकार अकेला केस लड़ लेती और जिता भी देती, जीत भी जाती, या जो भी होना होता वो तो फिर फिलहाल कोर्ट तय करता। अब मैं एक उदाहरण अड़सठ हज़ार पाँच सौ का लेकर देख रहा हूँ, कितने सीनियर किए थे आपने अड़सठ हज़ार पाँच सौ में? एक भी नहीं ना। फिर भी सरकार जीती कि नहीं जीती? तो आप के अंदर एक, एक प्रकार का मतलब वो जज्बा अलग से पैदा करने का प्रयास किया जाता है कि नहीं हमारे पास सीनियर है, हमारे पास ये है तो हम जीतेंगे। ऐसा कुछ नहीं होता है। सरकार के पास खुद ही टॉप क्लास के सीनियर है, और आज सीनियर लेकर कहानी ये है कि आपके सीनियर उन्हीं बातों को समझ नहीं रहे हैं। आपको बाहर कुछ और बताया जाएगा, कोर्ट के अंदर क्या होता है वो कुछ और प्रक्रियाएं होती हैं। जब कोर्ट आपको बोली डायरेक्ट की, क्या बोला गया है, we direct the learned counsel for the respective parties to file their written argument. तो जब कोर्ट ने ऑर्डर बोल दिया तो आपको फाइल करना चाहिए ना फ्रेंड, नहीं किया बाकायदा उसके भी फिर से आप बोला जाएगा कि फिर हम फिर से हम बहस करवाएंगे, तो फिर से आप बहस करवाएंगे तो फिर से डिले नहीं होगा, होगा ना। लेकिन अभ्यर्थी इन बातों को नहीं समझ रहे हैं। अभ्यर्थी तो बाकायदा फिर से करें, ठीक है हम फिर से एकदम कराइए बहस, जबकि आपके सभी एडवोकेट्स की बहस हो चुकी है और उसमें से एक जज अभी कोर्ट में मौजूद थे। ये वही लोग हैं जो कहते थे कि पॉइंटेड पॉइंट नोट करते हैं जज साहब, वो रखे रहते हैं, लेकिन वो फिर से आपसे सब सारी चीज़ें फिर से स्टार्ट करवा रहे हैं। तो मैं वही कह रहा, क्रोनोलॉजी समझिए, जानबूझकर केस को डिले किया जा रहा है, केस अनलिस्टेड हो जा रहा है, जबकि अभी तक तो सबमिशन हो जाना चाहिए था कोर्ट के ऑर्डर के अकॉर्डिंग। अगर सभी लोग ने अपना रिटर्न सबमिशन कर दिया था तो जजमेंट रिजर्व हो गया होता, लेकिन नहीं हुआ। तो आप इन बातों को समझिए और ऐसे लोगों को भी समझाइए कि वो रिटर्न सबमिशन जल्द से जल्द दाखिल करवाएं अगर रिजर्व करवाना है तो, कट शॉर्ट करके। खासकर से शिक्षा मित्र के एडवोकेट तो ये इन बातों को मानेंगे नहीं। तो यही बातें हकीकत में है कि हमारे जो एडवोकेट्स हैं उनकी वजह से केस डिले हो रहा है। इतने अधिक संख्या में वकील रखे रख लिए गए हैं कि वकीलों की वजह से केस डिले हो जा रहा है। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में ये शिक्षा मित्र गए थे, अच्छे अच्छे सीनियर लेकर गए थे, इलाहाबाद के खरे साबित थे, आप ऑर्डर पढ़ लीजिएगा, लेकिन फिर भी सरकार जीत गई, क्योंकि सरकार को जितना लोग आप लोगों को मतलब एक माहौल बना दिया तक सरकार कमज़ोर है, सरकार जो चाहती है वो होता है, मतलब अपने हिसाब से अच्छे एडवोकेट को लेकर वो अपीयर कराती है। लेकिन जब सरकार जान गई कि भाई अब सीनियर नहीं जा रहे हैं, सॉरी सीनियर हैं ऑलरेडी, तो सरकार और ढीली पड़ गई और अब आपके सीनियर ही आपके समझ लीजिए समस्या का कारण बन गए हैं। ठीक है, तो ये हकीकत है, बुरा लग सकता है लेकिन उसका मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। आप एक बात समझ लीजिए कि ये सीनियर एडवोकेट्स जो हैं ये अपना अगर अगमेंट जो है वो रिटर्न जल्दी जल्दी सबमिट कर देते हैं, इसके पहले भी कर दिए होते ना तो जजमेंट रिजर्व हो गया होता, लेकिन ये कर ही नहीं रहे हैं। और जब तक ये अपनी बहस पूरी नहीं करेंगे तब तक जजमेंट रिजर्व नहीं होगा। अब ये एक महीना में अपनी बहस पूरी करें कि चार महीना में करें, अब ये वकील ही जाने। आपको कोर्ट में ये बताया, ये लोग बताते हैं कि अभी क्या बताया गया, पोस्ट किया गया कि हाँ सभी वकीलों ने कहा कि जल्द से जल्द मामला को सुनवाने के लिए कोर्ट में प्रेयर किया जाए। अरे भाई, जब कोर्ट ने बोला कि तेईस तक अपना सबमिशन दे दो तो क्यों नहीं दिए, सभी वकीलों ने क्यों नहीं दिया तब? और अब अभ्यर्थियों को डाइवर्ट किया जा रहा है। तो गुमराह होने से बचिए, समझिए हकीकत को, समझिए कि जानबूझकर वकीलों के द्वारा ही या वकीलों के माध्यम से आपके अंदर मतलब एक आपको डाइवर्ट किया जा रहा है, समझ लीजिए, और केस को जानबूझकर डिले किया जा रहा है। यह हकीकत है। धन्यवाद।